पिर से बिहार के बाद मुम्माई में भी सफलता हासिल कर रही है राम लखिन क्या कहा है देखे राम लखिन जो फिल्म है वो एक अलग तरह की फिल्म है बोजपुरी फिल्में जिस तरह हम लोग बनाते हैं तो उसमें एक्शन बहुत बनता है बहुत ऐसी फिल्में आती है जि कि जो हमारे यूबी बिहार के लोग हैं जो परिवार में विश्वास रखते हैं जो रिष्टों में विश्वास रखते हैं वो लोग इससे पसंद करें तो आज यह फिल्म जिस तरह से लोग देख रहे हैं जैसे लोग लाई कर रहे हैं और जिस तरह के फिल्मों की कमी रहती ह वो पूरी किया है राम लखन ने और इसके लिए मैं अपने चोटे भाई को धन्यबाद देना चाहूंगा प्रवेश लाल यादो जिन्होंने ये फिल्म बनाई और हिम्मत दिखाया कि जहां इतनी एक्षन और मसाला फिल्म में चलती है वहां पर प्रवेश ने इतनी हिम्मत दिखाई कि नहीं हम लोग फैमिली फिल्म बनाएंगे तो इसके लिए मैं परवेश को धन्यबाद देता हूं और अपने धर्शकों को बहुत धन्यबाद देना चाहता हूं जिन्होंने इतना सफल किया इस फिल्म को कि अच्छा लगता है कि दर्शक के साथ बैठने के बाद ही पता चलता है कि उन्हें क्या अच्छा लग रहा है कहां वो रियक्ट कर रहा है कहां उनको नहीं अच्छा लग रहा है कहां वो शांत बैठे हैं तो जब दर्शक के साथ बैठते हैं और कोई सीन चल दाओ जिसमे तो इसलिए दर्श्वों के साथ हमें फिल्म देखना पड़ता है ताकि हमें पता चले कि वह फिल्म को कितना चीतर ले रहे हैं हम बहुत सारा पैसा आप इसका एक कारण यह भी है कि हम बहुत सारा पैसा आजाता है और मुझे लगता है कि जो भॉजपूरी दर्शकों ने मुझे बनाया है और मुझे जो कुछ दिया है जो एक मुकाम पर पहुँचा है कि मैं इसको बदल सकता हूँ मैं इसको थोड़ा बदलाव ला सकता हूँ तो मैं अगर लोग करूँगा तो बदलाव नहीं आपाएगा इसलिए मुझे ये जिम्मेदारी मिली है और मैंने ऐसा समझा है कि मेरी जिम्मेदारी है कि मैं देरे-देरे इसको बदलाओ को लाओं भले हो सकता है कि कुछ बार मुझे सफल भी होना पड़े पर मैं इसको छोड़ूँगा नहीं पारिवारी फिल्मी बनाऊंगा और जिस तरह की फिल्मों की कल्पना की जाती है कि भोषपुरी में बने वो फिल्में में बनाता रहूंगा अधिने जी बड़े मुश्किल से विहार में शराफ बैंड हुआ है जे और आपके इस फिल्म में शराफ पीडर सीन एक सब्सक्राइब है अगर उन भाईयों में कुछ बुरा हो जा चाहती है तो वो दारू के चलते जुवा के चलते तो हमने इस फिल्म से मैसेज ही यही दिया है कि अगर आप चाहते हैं कि आपका परिवार सुखीर है आप चाहते हैं कि आप बहाई-बहाई में पड़ बना रहे सब Kुछ अच्छा रहे तो आप शराफ से दूर रहे यही म